आजकल की भागदौड़ भरी ज़िंदगी के कारण इंसान अपने लिए और अपने शरीर के लिए समय नहीं निकाल पा रहा है। अव्यवस्थित खान पान के कारण आजकल लोगों में बालों से संबंधित परेशानियाँ बढ़ गई हैं। दरअसल इसका कारण शहर का प्रदूषण, धूल धुआँ और दूषित भोजन पानी है। इन सब के कारण सिर से लेकर पाँव तक त्वचा रूखी हो जाती है। रूखी त्वचा से जहाँ डैंड्रफ और बालों से संबंधित अन्य रोग होते हैं, वहीं ये चर्म रोग का कारण भी बन सकता है। बता दें कि अचानक गंजापन और बालों का झड़ना किसी बीमारी का कारण हो सकता है, इसलिए आपको तुरंत डॉक्टरी सलाह लेनी चाहिए। आजकल महिलाओं में भी ये समस्या काफ़ी दिख रही है। इस बीमारी को डॉक्टर एलोपेसिया कहते हैं। तो चलिए जानते हैं क्या होता है एलोपेसिया और कैसे इसे ठीक किया जा सकता है। पहले ऐसा कहा जाता था कि गंजापन सिर्फ पुरुषों को ही होता है, लेकिन आजकल ये महिलाओं में भी आम बात हो गई है। ये हार्मोनल चेंजेस के कारण होता है। दरअसल फोलिसाइल सिकुड़ने लगते हैं और बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं, वहाँ गंजापन आ जाता है। महिलाओं में ये समस्या सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। कई बार इसी समस्या के चलते मोटे और लंबे बाल छोटे और पतले बालों में बदल जाते हैं। महिलाओं में एकदम से कभी भी गंजापन नहीं आता, पहले उनके बाल झड़ते हैं, पतले होते हैं और बाद में गंजापन आ जाता है। एलोपेसिया के उपचार का सबसे पहला चरण है लक्षणों के आधार पर इसकी पहचान। इस दौरान मरीज की मेडिकल हिस्ट्री का पूरा ब्यौरा लिया जाता है। गंजेपन का पैटर्न, सूरज या संक्रमण का परीक्षण, थायराइड और आयरन की कमी की पहचान के लिए ब्लड टेस्ट और हार्मोनल टेस्ट आदि की मदद से इसकी जांच हो सकती है। इसके उपचार के लिए इन दवाओं और विधियों का इस्तेमाल स्थिति की गंभीरता के आधार पर किया जाता है। योगासन, वज्रासन, पवन मुक्तासन, उष्ट्रासन और शीर्षासन करें। उक्त आसनों के विलोमासन भी किया जाना चाहिए। इसके बाद प्राणायाम से नियमित रूप से अनुलोम विलोम का अभ्यास करें। प्रदूषण से बचें, यौगिक आहार को जानें। वज्रासन के बाद कुर्मासन करें, फिर उष्ट्रासन करें। पवन मुक्तासन के बाद मत्स्य आसन करें, फिर कुछ देर विश्राम करने के बाद शीर्षासन करें। आसनों को करने के बाद अनुलोम विलोम प्राणायाम करें और फिर पाँच मिनट का ध्यान करें।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.